इंसान आहत क्यों होते हैं? क्यों इंसानों को चोट लगती है, पीड़ा होती है? सिर्फ शारीरिक पीड़ा नहीं, मानसिक पीड़ा। शारीरिक पीड़ा भले ही हम सह सकते हैं। अगर शारीरिक दर्द मैं मेरे सोच में नहीं आने देता, अगर उस दर्द के कारण मेरी मानसिकता को कोई तकलीफ नहीं होती, तो हम इसे सह सकते हैं। मस्तिष्क इसका ख्याल रख सकता है। तो शारीरिक पीड़ा से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है मानसिक पीड़ा, हमारा मनोवैज्ञानिक दर्द। क्या हम मानसिक रूप से पीड़ित हैं? इसे समझना मस्तिष्क के लिए कठिन है, क्योंकि वो खुद ही पीड़ा में है। आप समझ रहे हैं? मुझे लगता है कि बहुत ज़रूरी है कि जो मस्तिष्क आहत है, जो दिमाग पीड़ित है, वो मस्तिष्क मासूम नहीं है। मासूम मतलब ऐसा मस्तिष्क जो पीड़ा में नहीं है, जो आहत नहीं है और उसमें एक महान सौंदर्य होता है। मुझे लगता है हमें पीड़ा के प्रकृति को गहराई से समझने की ज़रूरत है, क्योंकि ऐसा मस्तिष्क जो पीड़ित नहीं होता, सही मायने में मासूम होता है। और मासूम मस्तिष्क की खासियत यही है कि वह मस्तिष्क पूरी तरह से सचेत होता है। बराबर। बचपन से ही माता-पिता अपने बच्चे की तुलना दूसरे बच्चों से करते हैं, और जब आप तुलना करते हो तो आप उस बच्चे को आहत कर रहे हो। वहीं से शुरुआत हो चुकी है। तुलना करना हिंसा है। हम्म? क्या यह संभव है कि शिक्षित बच्चे को बिना किसी तुलना के रखा जाए, बिना छवियों के रखा जाए, जिससे उसे पीड़ा ना हो? कोई आहत तभी होता है, दुखी तभी होता है जब वह मानसिक रूप से खुद की एक छवि बना लेता है। यह छवि जो केवल भ्रम होती है।
और ये छवि प्रतिरोध से निर्मित होती है। जीवन में खुद की कोई भी छवि का ना होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने खुद की कोई छवि बना के रखी है, जैसा कि हम सब ने रखी है, तो अनिवार्य रूप से आपको चोट पहुंचेगी ही, आप आहत होगी ही। भारत में पूरा का पूरा समाज छवियों में बटा है, ब्राह्मण और गैर ब्राह्मण इत्यादि। वह पूरा का पूरा ढांचा बना है। अगर आप किसी खानदानी परिवार से हो तो वैसे ही आपकी छवि भी बनी होगी। तो जब तक किसी भी प्रकार की छवि होगी तब तक चोट पहुंचेगी ही, इंसान आहत रहेगा ही। और जब तक वो आहत है, मासूमियत उसमें नहीं हो सकती, और जब तक मासूमियत नहीं आ जाती वह सचेत ही नहीं हो पाएगा। तो क्या बच्चे को कभी भी आहत ना होने के लिए शिक्षित किया जा सकता है? मैंने कई स्कॉलर्स, कई प्रोफेसर्स को कहते हुए सुना है कि बच्चों को पीड़ा होनी ही चाहिए, नहीं तो वो ऐसे दुनिया में जी ही नहीं पाएंगे। और जब मैं उनसे पूछता हूँ कि क्या तुम्हारे बच्चे को पीड़ा दी गई तो तुम्हें कोई ऐतराज़ तो नहीं, तब वो चुप हो जाते हैं। वो सिर्फ सैद्धांतिक बात कर रहे हैं। तो दुर्भाग्य से जो शिक्षा हमारे समाज में है, जो व्यवस्था इंसानों ने, हमने बनाई है, उससे हम आहत हुए हैं और हमने हमारी छवियां भी बनाई हुई है जो हमें पीड़ा देगी ही। तो इन छवियों से क्या हम हमेशा के लिए मुक्त हो सकते हैं? और बिना कोई भी छवि बनाए क्या हम जी सकते हैं? जो जीवन पूर्ण ध्यान से चलता है, छवियों को हम ऐसे ही नहीं मिटा सकते। छवियों को मिटाने के लिए हमें समझना होगा कि छवि बनती कैसी है।
तो दो सवाल इसमें बहुत महत्वपूर्ण हैं। एक, जो पीड़ा बचपन से अब तक हमें मिली है, क्या वो जख्म, वो चोट, क्या वो घाव हमेशा के लिए भर सकता है? इस तरह कि उस घाव का, उस पीड़ा का कोई निशान भी बाकी ना रहे। और दूसरा, भविष्य में होने वाली पीड़ा को बिना जोर ज़बरदस्ती के प्रतिबंधित किया जाए, ताकि भविष्य में भी हमें कोई पीड़ा ना हो, हम आहत ना हो सके। हम आगे इसके गहराई में जाएंगे।